पंचायत चुनाव में इतनी हिंसा कम्युनिस्टों के शासन में भी बंगाल में कभी नहीं दी गई। तृणमूल ने अपने कार्यकर्ताओं को सूत्र दिया था, जोर जार बूथ तार, मतलब जिसके हाथ में जोर है बूथ उसी के कब्जे में रहना चाहिए। क्या ये लोकतांत्रिक सूत्र है? क्या लोकतंत्र में इस प्रकार के नारों से लोकतंत्र की कभी भलाई हो सकती है? सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के, मैं कम्युनिस्ट और कांग्रेस पार्टी के नहीं कहता, सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के 20 कार्यकर्ताओं का हत्या कर दिया गया पंचायत चुनाव के अंदर। 1341 कार्यकर्ता हमारे जख्मी हुए और कुल मिलाकर पैंसठ से ज्यादा राजनीतिक हत्याएं पंचायत चुनाव के अंदर हुई। पुरुलिया के त्रिलोचन महतो, दुलाल कुमार और जगन्नाथ टुंडू तीनों मार दिए गए। मैं बंगाल की मुख्यमंत्री को स्टेटस पूछना चाहता हूं, इसमें तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता नामजद थे, ये तीनों केसों का क्या हुआ? क्या प्रगति हुई? कोर्ट में चालान पेश किया गया क्या? पुलिस और तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता दोनों इकट्ठा होकर ये राजनीतिक हत्याओं को सह दे रहे हैं। चौंतीस प्रतिशत सीटों पर चुनाव ही नहीं हुआ, कोई पर्चा नहीं डा, नहीं डाल सका। दो करोड़ बंगाली मतदाताओं को वोट देने का अधिकार ही नहीं मिला, क्योंकि गुंडाई के कारण प्रत्याशी अपना पर्चा ही नहीं डाल सके, निर्विरोध चुनाव हो गया। स्थिति यहां तक हुई कि हाईकोर्ट ने ऑर्डर करना पड़ा कि व्हाट्सएप पर प्रत्याशी अपना पर्चा डाल सकता है। इस प्रकार की स्थिति का निर्माण हुआ, मगर बावजूद उसके हम सात हजार से ज्यादा सीटें जीतकर बंगाल में दो नंबर की पार्टी बने। और मैं स्पष्ट रूप से मानता हूं, पंचायत चुनाव के बाद ममता बनर्जी की नींद उड़ी हुई है, वो घबराई हुई है, भारतीय जनता पार्टी से घबराहट है, इसीलिए यात्रा को उन्होंने रोकने का काम किया है, यात्रा को परमिशन नहीं देने का काम।